गुड मॉर्निंग बच्चों, आज के इस केमिस्ट्री क्लास में आपका स्वागत है। आज के इस क्लास का टॉपिक है नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में इलेक्ट्रोड पोटेंशियल का फुल सेल के लिए calculation. Calculation of full cell electrode potential at non standard condition. Non standard condition में फुल सेल के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसके कैलकुलेशन के लिए हमने पढ़ा है Nernst equation. Generally temperature 298 kelvin पर ही क्वेश्चन रहते हैं। लगभग 99% क्वेश्चन में टेम्परेचर 298 केल्विन ही होते हैं। इसके लिए ये Nernst Equation का फार्मूला हो जाता है point zero five nine upon N log base ten Q. ये है basic formula for 298 kelvin to calculate electrode potential at non standard condition. Non standard condition क्या होता है? Temperature not should be, should not be 298 kelvin, pressure is not equal to 1 atm and concentration not equal to 1 M. ये तीन कंडीशन अगर अप्लाई होते हैं, अगर एक साथ अप्लाई होते हैं तो वो कंडीशन नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन होता है। तीनों में से कोई एक कंडीशन भी अप्लाई हो गया तभी भी नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन होगा। तो नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन कौन होते हैं? जब टेम्परेचर, प्रेशर और कंसंट्रेशन तीनों में से, ये तीनों कंडीशन में से कोई भी एक कंडीशन न रहे तो वो कंडीशन होगा non standard condition. Standard condition में temperature 298 kelvin, pressure 1 ATM और कंसंट्रेशन ऑफ साल्ट 1 एम या 1 मोलर सॉल्यूशन होता है। नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करने का ये Nernst Equation है। यहाँ ये देखिए ई not of cell कैसे कैलकुलेट करेंगे। E naught of cell calculate करने का सिंपल फार्मूला है, E naught reduction potential of cathode minus E naught reduction potential of anode. इस फार्मूले से E naught of cell easily calculate कर सकते हैं। ये एन वैल्यू क्या है, number of transferred electron in chemical reaction, और लॉग बेस टेन क्यू क्या है, क्यू is reaction coefficient, जो होता है concentration of product upon concentration of reactant, product upon reactant concentration is equal to reaction coefficient. तो इस इक्वेशन में ई not of cell आप इस फार्मूले से कैलकुलेट कर लेंगे, एन वैल्यू उस इक्वेशन के उस सेल रिएक्शन से कैलकुलेट कर लेंगे और क्यू वैल्यू इस फार्मूले से आप पता कर लेंगे और इस रिएक्शन में इस इक्वेशन में वो वैल्यू पुट करने के बाद आप इजीली नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ज्ञात कर लेंगे। इसको हम एक एग्जांपल से समझेंगे। क्वेश्चन है calculate electrode potential of given galvanic cell. ये कोई गैल्वेनिक सेल क्वेश्चन में दिया है, यहाँ जेड एन टू प्लस का कंसंट्रेशन है पॉइंट जीरो वन एम और कॉपर टू प्लस का कंसंट्रेशन है पॉइंट वन एम।
क्वेश्चन फिर से देख लीजिए। इस given calculate electrode potential of given galvanic cell at 298 Kelvin where Zn concentration is 0.01 m, copper concentration is 0.1 m। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम बेसिक इक्वेशन बनाएंगे इस गैल्वेनिक सेल का। इस गैल्वेनिक सेल का बेसिक इक्वेशन ये होगा। इसमें देखिए ये जिंक सॉलिड है और यहाँ पे कॉपर सॉलिड है, और सॉलिड मेटल का कंसंट्रेशन कितना होता है हमने पिछले लेक्चर में बताया था कि किसी भी सॉलिड मेटल का कंसंट्रेशन 1 मोल होता है, 1 मोलर होता है। तो यहाँ जिंक का भी कंसंट्रेशन 1 मोलर होगा और कॉपर का भी कंसंट्रेशन 1 मोलर होगा। और इसके लिए Nernst Equation का फॉर्म हो जाएगा। इस रिएक्शन में देखिए एन वैल्यू कितना होगा, एन वैल्यू कितना होगा। देखिए जिंक से जिंक 2 प्लस बन रहा है, जिंक 2 इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है और जिंक आयन में कन्वर्ट हो रहा है, और वही 2 इलेक्ट्रॉन कॉपर गेन कर रहा है, कॉपर 2 प्लस, और कॉपर सॉलिड में कन्वर्ट हो जाता है। यानी कि ट्रांसफ़र इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, 2 होंगे। एन वैल्यू कितना हो जाएगा, इस ये बेसिक इक्वेशन है इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अब ई not of cell, ये एक चीज़ भूल गए, ये देखिए ये डाटा गिवन होगा, copper 2 plus E naught copper 2 plus 2 copper equal to plus point three four volt और E naught zinc 2 plus 2 zinc is equal to minus point seven six volt. ये डाटा गिवन होता है। टेम्परेचर 298। इस गैल्वेनिक सेल के लिए जहां जिंक का concentration, concentration point zero one M है और कॉपर आयन का कंसंट्रेशन पॉइंट वन एम है और ये डाटा गिवन है। इसके लिए इस कंडीशन में सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करना है। बेसिक फार्मूला ये हो जाएगा।
Electrode potential at non standard condition is equal to E naught of cell minus point zero five nine upon N log base ten Q. ये क्या है, स्टैंडर्ड कंडीशन में सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, एन क्या है ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन, और ये क्यू, क्यू क्या है रिएक्शन कोएफिशिएंट। अब इनमें हम वैल्यू पुट करते हैं। इसके लिए ई not of cell निकालिए, E naught of cell equal to E naught of cathode minus E naught of anode. ये दोनों वैल्यू रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म में होंगे। तो कैथोड का कितना है, कॉपर का point three four volt minus point minus minus seven six volt, ये माइनस माइनस मिलके प्लस हो गया वन पॉइंट वन वोल्ट। तो स्टैंडर्ड कंडीशन में इस सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल 1.1 वोल्ट हो जाएगा। इस इक्वेशन में वैल्यू पुट करते हैं, 1.1 माइनस point zero five nine, N की जगह पे कितना होगा 2 लाग प्रोडक्ट अपान रिएक्टेंट। देखिए प्रोडक्ट में कापर है, कॉपर सॉलिड है, कॉपर सॉलिड का कंसंट्रेशन कितना होगा 1 होगा, और जिंक ये है, तो zinc two plus ion upon concentration of copper two plus ion, one point one minus point zero two, zinc two plus का कंसंट्रेशन कितना है पॉइंट जीरो वन, और कॉपर टू प्लस का कंसंट्रेशन कितना है पॉइंट वन। अगले स्टेप में one point one minus point zero five nine upon two log point zero one upon point one कितना हो जाएगा वन अपान टेन, या one point one minus point zero five nine upon two log ten पर पावर माइनस वन। तो देखिए यहाँ माइनस है और यहाँ माइनस है, लाग टेन का वैल्यू कितना होता है वन, लाग टेन पर पावर माइनस वन की वैल्यू कितनी होती है माइनस वन, माइनस और माइनस मिलके क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा।
तो इस तरह से नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमने कैलकुलेट कर लिया। तो आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में एक कंप्लीट सेल के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करेंगे। इस तरह के क्वेश्चन में एक विशेष कंडीशन दिखा था। देखिए इस सेल का जनरल इक्वेशन ये है। इसमें देखिए जिंक पे टू प्लस चार्ज है और कॉपर पर भी टू प्लस चार्ज है। तो ये सामान्य रूप से जब चार्जेज दोनों तरफ एनोड और कैथोड पर सेम होता है तो इस कंडीशन को अप्लाई करते हैं और इस तरह से सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट कर लेते हैं। अब हम देखेंगे ऐसा एग्जाम्पल जिसमें एनोड और कैथोड के चार्ज सेम नहीं होते हैं बल्कि डिफरेंट होते हैं। एक ऐसा एग्जाम्पल जिसमें इलेक्ट्रोड, कैथोड और एनोड के चार्जेज डिफरेंट होते हैं। देखिए अब हम ऐसा एग्जाम्पल लेंगे जिसमें एनोड और कैथोड के चार्जेस सेम ना होके डिफरेंट है। यहाँ देखिए एम जी पर टू प्लस है और यहाँ ए जी पर सिंगल प्लस है, two plus single plus, different charges at anode and cathode. ये गिवन वैल्यू है reduction potential of M G equal to minus two point three volt और reduction potential of silver is plus point eight volt. ये गिवन है standard electrode potential of magnesium equal to minus two point three volt और standard electrode potential of silver is plus point eight volt. Concentration M G two plus is given point zero one and concentration of A G plus is given point one M. तो इतना कंडीशन दिया है। इस सेल के लिए कैलकुलेट करना है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है टू नाइन एट केल्विन।
298 केल्विन पर इस सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैलकुलेट करना है। इस सेल की स्पेशलिटी है कि यहाँ एनोड और कैथोड के चार्जेज सेम नहीं है, यहाँ टू प्लस है और यहाँ पे सिंगल प्लस है। इस केस में इस सेल का नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे ज्ञात करेंगे, उसके लिए भी Nernst Equation यूज करेंगे। Nernst Equation of cell equal to electrode potential of cell equal to electrode potential at standard condition minus point zero five nine one N log base ten Q. ये सेम आपका फार्मूला यूज होगा। ये फार्मूला 298 केल्विन के लिए अप्लाई होता है। यहाँ ई not of cell इस डाटा से कैलकुलेट कर लेंगे। ई not of cell कैसे कैलकुलेट करेंगे? E naught of cell equal to E naught of cathode minus E naught of anode. ये ई not of cathode और ई not of anode किस टर्म में होने चाहिए? दोनों के दोनों रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म में होने चाहिए। दोनों सेम कंडीशन अप्लाई करेंगे। Reduction potential of cathode at standard condition minus reduction potential of anode at standard condition. तो इस सेल में इसका जनरल इक्वेशन निकालिए। M G plus A G plus M G two plus plus A G. देखिए एम जी का ऑक्सीडेशन हो रहा है एम जी टू प्लस में और सिल्वर का रिडक्शन हो रहा है सिल्वर में। इसको बैलेंस कर लीजिए। यहाँ ए जी प्लस है, यहाँ एम जी प्लस, ये टू ए जी करते हैं तो इधर भी टू प्लस, तो ये बैलेंस सेल इक्वेशन है। इस सेल इक्वेशन, इक्वेशन में देखिए ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, एम जी कितना इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन, और सिल्वर कितना गेन कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन। एम जी कितना लूज किया, दो इलेक्ट्रॉन, सिल्वर कितना गेन किया, दो इलेक्ट्रॉन। तो एन वैल्यू आपका कितना होगा, दो हो जाएगा। और ई not of cell कैसे कैलकुलेट करेंगे, E naught of cell equal to E naught of cathode minus E naught of anode. और ये दोनों वैल्यू किस टर्म में होने चाहिए, रिडक्शन पोटेंशियल के टर्म में होने आवश्यक है। ये जनरली आप गलती कर देते हैं, कोई रिडक्शन के टर्म में दिया रहे और कोई ऑक्सीडेशन का, तो दोनों वैल्यू आप बिना देखे यूज कर लेते हैं। सदैव ध्यान रखिए कि ये ई not value reduction के टर्म में हो। देखिए यहाँ से रिडक्शन हो रहा है एम जी टू प्लस से एम जी बन रहा है और इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है माइनस टू पॉइंट थ्री। कभी-कभी ये हो सकता है इस रूप में दिया हो सकता है, तो देखिए एम जी से एम जी टू प्लस के लिए इक्वेशन के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल है, तो इसको किस में चेंज करेंगे आप, रिडक्शन के टर्म में चेंज करेंगे, और तब ये वैल्यू क्या हो जाएगा, इस पॉजिटिव की जगह पे निगेटिव हो जाएगी। तो इस सेल का स्टैंडर्ड कंडीशन में इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, कैथोड आपका क्या है, सिल्वर है, पॉइंट एट माइनस एनोड क्या है, मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम का स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कितना है, minus two point three, minus two point three, ये माइनस और माइनस मिलके प्लस हो जाएंगे, point eight plus two point three कितना हो जाएगा, थ्री पॉइंट वन वोल्ट। ये three point one volt standard condition में सेल का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगा। अब इस सेल के लिए इस Nernst Equation में ये वैल्यू पुट करते हैं, इस सेल में वैल्यू रखिए three point one minus point zero five nine, N value कितना हो जाएगा, टू। टू कैसे होगा, देखिए एम जी कितना इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, एम जी से एम जी टू प्लस बन रहा है, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, और two A G plus convert हो रहे हैं टू ए जी में, टू इलेक्ट्रॉन ये गेन कर रहे हैं, तो नंबर ऑफ ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, टू होंगे। तो यहाँ एन के जगह पे क्या रखेंगे, two, log base ten product concentration upon reactant concentration. Product क्या होगा इस सेल में, देखिए एम जी टू प्लस है और ए जी सॉलिड है, तो किसी भी सॉलिड सबस्टेंस का कंसंट्रेशन कितना होता है, वन एम होता है, हमने पीछे भी बताया था। और गैसों के लिए क्या होता है, वन एम नहीं होता है, कंसंट्रेशन भी नहीं यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं, उनके पार्शियल प्रेशर यूज करते हैं। सॉलिड केस के लिए कंसंट्रेशन वन एम, गैस के लिए उसका प्रेशर और सॉल्यूशन के लिए कंसंट्रेशन। तो प्रोडक्ट अपान रिएक्टेंट कंसंट्रेशन, तो प्रोडक्ट में ये है सॉल्यूशन फेज में एम जी टू प्लस का कंसंट्रेशन अपान रिएक्टेंट में क्या है, ये सॉलिड है और ये सॉल्यूशन फेज में है, तो ए जी प्लस का कंसंट्रेशन। और एक बात ध्यान रखिए, देखिए यहाँ ए जी के पहले कोएफिशिएंट टू है, तो जो भी कोएफिशिएंट होता है वो पावर में चला जाता है, तो ए जी के कंसंट्रेशन पर पावर टू।
एम जी टू प्लस का कंसंट्रेशन कितना है? पॉइंट जीरो वन और ए जी प्लस का कितना है? पॉइंट वन, इसका पावर टू हो जाएगा। पॉइंट वन का स्क्वायर कितना होगा? Point one into point one कितना हो जाएगा? जनरली आप गलत गलती करते हैं, पॉइंट वन होते हैं, ये क्या होगा? पॉइंट जीरो वन। तो देखिए ऊपर भी पॉइंट जीरो वन, नीचे भी पॉइंट जीरो वन, तो ये वैल्यू क्या हो जाएगा? कट जाएगा और वन हो जाएगा। Three point one minus point zero five nine upon two into log one. और लाग बेस टेन वन की वैल्यू कितनी होती है? कमेंट बॉक्स में जल्दी जल्दी लिखिए। देखिए, देखें सबसे पहले कौन लिखता है। Log ten, log base ten one की वैल्यू होती है जीरो, तो log ten, log base ten one की वैल्यू होती है जीरो। तो ये टोटल क्वांटिटी कितनी हो जाएगी? जीरो का मल्टीप्लिकेशन जिस किसी संख्या में होता है उसकी वैल्यू जीरो हो जाती है। तो यहाँ से कैलकुलेट हुआ कि इस सेल के लिए इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होगी? थ्री पॉइंट वन। तो इस प्रकार हमने सीखा कि ऐसे कंडीशन जिसमें एनोड और कैथोड के चार्जेज सेम नहीं होते हैं, उनका नॉन स्टैंडर्ड कंडीशन में उनका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कैसे कैलकुलेट करते हैं, एग्जाम्पल की सहायता से हमने देखा। Nernst Equation का बेसिक फार्मूला एक बार और देखिए, equal to minus point zero five nine one N, ये होता है। Non standard condition electrode potential of cell equal to standard electrode potential of cell minus point zero five nine one upon N into log base ten Q. इसका कैलकुलेशन कैसे करते हैं? E naught of cell equal to E naught reduction potential of cathode minus E naught reduction potential of anode. इसको हमने कई बार किया है, अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि ई not of cell कैसे निकालते हैं।
E naught of cell minus point zero five nine upon N. N क्या है? Number of transferred electron in cell reaction. इस सेल रिएक्शन में ट्रांसफर्ड इलेक्ट्रॉन कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसका जनरल इक्वेशन बना लेते हैं। जनरल इक्वेशन बनाने के बाद एनोड और कैथोड दोनों के बीच देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन लूज और इलेक्ट्रॉन गेन कितने कितने होते हैं। जितने इलेक्ट्रॉन लूज होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन गेन होते हैं। किसी भी सेल में बैलेंस इक्वेशन में इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। इसका मतलब जितने इलेक्ट्रॉन एनोड पे लॉस होता है उतने ही इलेक्ट्रॉन कैथोड गेन करता है। और log base ten Q, Q क्या होता है? रिएक्शन कोसेंट, कोसेंट या रिएक्शन कोएफिशिएंट होता है। उसकी वैल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं? Reaction coefficient Q equal to concentration of reactant, concentration of product upon concentration of reactant. तो इस प्रकार हमने देखा कि Nernst Equation को कैसे अप्लाई करेंगे हाफ सेल के लिए और कंप्लीट सेल के लिए। हाफ सेल और कंप्लीट सेल दोनों का कैलकुलेशन आपने सीख लिया। बच्चों, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो लाइक का वीडियो, लाइक का बटन दबाइए और अगर ज़्यादा अच्छा लगा तो इस वीडियो को शेयर करिए।